अच्छा एक मिनट मेरी बातों को ज़रा सुन लेना, नहीं तो मुझे लगता है पूरी video देखने का कोई मतलब नहीं बनेगा। सो, इनिशियली जब मैं ये video बना रहा था तो मुझे लग रहा था कि थोड़ा ये लंबा होगा, बट इतना ज़्यादा लंबा होगा इस बात का मुझे उम्मीद नहीं था। और ये video मेरे चैनल का सबसे लंबा video होने वाला है और इसलिए मैं टाइम स्टैम्प भी डाल दूंगा, तो आप टाइम स्टैम्प पे स्विच कर सकते हैं, जंप कर सकते हैं। और इस video के इतने लंबे होने का रीज़न है कि इस video में मैंने जो Samsung Galaxy S24 Ultra और iPhone 15 Pro को कंपेयर किया है, जितना डिटेल्स में मैंने कंपेयर किया है, मुझे नहीं लगता है कि किसी इंडियन यूट्यूबर ने इतना डिटेल्स में बात किया होगा। मतलब मैंने फ्रंट कैमरा और रेयर कैमरा के अलग अलग सिनारियो के बारे में बात किया है, जैसे फ्रंट कैमरा में day light scenario, low light scenario, या फिर स्टूडियो लाइट में कैसा फोटो आएंगी और कैसा video आएगा और कैसा सिनेमेटिक video आएगा, इन सारी चीज़ों के बारे में बात किया है। और सेम चीज़ मैंने रेयर कैमरे के बारे में बात किया है। कुछ स्पेशल चीज़ें भी है जो कि आप Samsung Galaxy S24 Ultra से कर सकते हैं, iPhone 15 Pro से नहीं, उन सारी चीज़ों के बारे में बात किया है। So I would like to request you please watch the full video so that you would understand the difference between these smartphones. Let's get started. So first let's start with the selfie camera. तो यहाँ आप देख सकते हो मैंने दोनों स्मार्टफोन की इमेज को साइड बाय साइड रखा हुआ है। ये वाला है राइट साइड में iPhone 15 Pro का इमेज, जैसा कि आप देख सकते हैं, और लेफ्ट साइड में है मेरे पास Samsung Galaxy S24 Ultra का इमेज। इसका भी स्पेसिफिकेशन आप देख सकते हैं, तो यहाँ से आपको पता चल जाएगा। और ये है मेरा iPhone 15 Pro का इमेज राइट साइड वाला। और यहाँ आप देख सकते हैं कि आपको जो ट्रू कलर है ना वो iPhone 15 Pro में देखने को मिल जाता है, जबकि Samsung Galaxy S24 Ultra में आपको ज़्यादा डिटेल्स देखने को मिल जाता है। Samsung Galaxy S24 Ultra क्या करता है, थोड़ा सा कलर को बूस्ट करने की कोशिश करता है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे गाल में बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड एरियाज़ हैं और हाईलाइटेड एरिया में बहुत ज़्यादा गोरा करने का कोशिश किया है, और जो लो लाइट एरिया है उसको भी थोड़ा बूस्ट करने की कोशिश किया है, मतलब नेचुरल नहीं दिखता है, जबकि यहाँ पर आप देख सकते हैं नेचुरल दिखता है। बट जहाँ बात आती है डिटेल्स की, तो वो आपको सेल्फी में ज़्यादा अच्छा देखने को मिलेगा Samsung Galaxy S24 में, जैसे कि नेक्स्ट फोटो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ। इस फोटो में भी आपको सेम रिजल्ट देखने को मिलेगा। ऐसे मैंने बहुत सारे फोटो कैप्चर किए हुए हैं। यहाँ आप देख सकते हैं ये एक नुक्कड़ नाटक हो रहा था, उन लोगों का मैंने फ़ोटो कैप्चर किया हुआ है। और यहाँ आप देख सकते हैं इसके क्राउन को, क्राउन बहुत अच्छी तरीके से हाईलाइट किया गया है और क्राउन में हाईलाइट और लो लाइट एरिया को बहुत अच्छी तरीके से मैनेज किया गया है। बट यहाँ आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा हाईलाइट कर दिया गया है। बट जहाँ बात आती है डिटेल्स की, तो वो मैं आपको नेक्स्ट पिक्चर में दिखाने वाला हूँ कि डिटेल्स आपको Samsung Galaxy S24 Ultra में ज़्यादा अच्छा देखने को मिलेगा कंपेयर टू iPhone 15 Pro। और यहाँ एक और चीज़ आप देख सकते हैं कि ये जो कलर है, ये दुपट्टे का जो कलर है, साफा का जो कलर है, वो ज़्यादा अच्छा आपको दिख रहा है iPhone 15 Pro में, और Samsung Galaxy S24 Ultra ने थोड़ा फेड कर दिया है, क्योंकि ये हमेशा थोड़ा गोरा बनाने की कोशिश करता है। और ये चीज़ आप इसके चेहरे से भी आप देख सकते हो, इस लड़के का चेहरा बिल्कुल सेम वैसा ही है जैसा था, और यहाँ बहुत ज़्यादा गोरा हो चुका है। और अगर पीछे भी देखें तो पीछे यहाँ बैकग्राउंड में आप देख सकते हैं वॉल का जो कलर है वो ये पीला कलर या ब्लू कलर, और ये जो कलर है ये सेम ऐसा ही है जैसा iPhone 15 Pro ने कैप्चर किया हुआ है।
अब मैं आपको डिटेल्स दिखाने वाला हूँ कि डिटेल्स कहाँ आपको ज़्यादा देखने को मिलते हैं, वो आप इस फोटो में अच्छे से देख सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं मेरे टोपी के नीचे आपको डिटेल्स बहुत अच्छे देखने को मिल जाएंगे Samsung Galaxy S24 Ultra वाली फ़ोटो में, जबकि अगर आप iPhone 15 Pro में देखें तो यहाँ आपको उतने अच्छे डिटेल्स देखने को नहीं मिलते हैं। एक और चीज़ मैंने नोटिस किया है कि iPhone 15 Pro जो है ना, फ्लेयर्स को उतने अच्छे तरीके से हैंडल नहीं कर पाता है और इसीलिए आईफोन की फुटेज में आपको फ्लेयर्स देखने को मिलेंगे। और ये डिटेल्स की जहाँ तक बात हुई तो डिटेल्स आप यहाँ भी इस फोटो में भी देख सकते हैं कितने अच्छी तरीके से Samsung Galaxy S24 Ultra ने डिटेल को कैप्चर किया हुआ है, जबकि iPhone 15 Pro ने उतने अच्छी तरीके से डिटेल कैप्चर नहीं किया है। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि फ्रंट कैमरे में फ्लेयर उतने अच्छे तरीके से हैंडल नहीं कर पाता है iPhone 15 Pro, और वो आप इस फोटो में देख सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं ये जो लाइट है यहाँ जो जल रहा है इसका फ्लेयर टोपी के पार आपको दिख रहा है और फ्लेयर्स अच्छे से नज़र आ रहे हैं। बट यहाँ अगर आप देखेंगे, और सैमसंग ने बहुत अच्छी तरीके से हैंडल किया हुआ है, यहाँ पर आपको फ्लेयर्स नज़र नहीं आएंगे। और वही चीज़ आपको सेकंड वाली लाइट में भी देखने को मिल जाती है। इस लाइट में जहाँ आप देख सकते हैं यहाँ आपको फ्लेयर नज़र आ रहे हैं, इस लाइट में भी फ्लेयर नज़र आ रहे हैं, बट सैमसंग की फुटेज में आपको फ्लेयर नज़र नहीं आ रहे हैं। बट डायनेमिक रेंज अगर देखा जाए तो वो आपको Samsung Galaxy S24 Ultra में उतना अच्छा देखने को नहीं मिलता है जितना कि iPhone 15 Pro में डायनेमिक रेंज अच्छा देखने को मिलता है। यहाँ हाईलाइट और लो लाइट एरिया को बहुत अच्छी तरीके से मेंटेन करता है iPhone 15 Pro, और Samsung Galaxy S24 Ultra जो है ना हाईलाइट एरिया को बहुत ज़्यादा हाईलाइट कर देता है और कलर जो है ना थोड़ा फेड कर देता है। So dynamic range Samsung Galaxy S24 Ultra का उतना अच्छा नहीं है कंपेयर टू iPhone 15 Pro। और उसी तरीके से अगर हम फ्रंट कैमरे से वीडियोस की बात करें तो वीडियोस की जो क्वालिटी है, डिटेल्स है, वो आपको ज़्यादा अच्छा देखने को मिल जाएगा Samsung Galaxy S24 Ultra में। डिटेल्स आपको ज़्यादा अच्छा देखने को मिलेंगे, video बहुत ज़्यादा शार्प रहता है और देखने में आपको ज़्यादा अच्छा लगेगा। बट अगर ट्रू कलर की बात करें तो वो iPhone 15 Pro always true colour देता है। एक और चीज़ आपको अच्छा लगेगा iPhone 15 Pro में कि iPhone 15 Pro में डायनेमिक रेंज आपको ज़्यादा अच्छा देखने को मिल जाता है compare to Samsung Galaxy S24 Ultra, और उसी वजह से आप देख सकते हैं इन दोनों video में Samsung Galaxy S24 Ultra का जो बैकग्राउंड है वो बहुत ही ज़्यादा वाइट वॉश हो चुका है और डिटेल्स नज़र ही नहीं आ रहे हैं बैकग्राउंड में। बट अगर बात करें iPhone 15 Pro की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बैकग्राउंड में डिटेल्स दिख रहे हैं, कलर भी बहुत अच्छे दिख रहे हैं और ये चीज़ Samsung Galaxy S24 Ultra वाली video में नहीं दिख रहा है। बट जब मैंने सिनेमैटिक video रिकॉर्ड किया तो सिनेमैटिक video में भी मुझे सेम चीज़ देखने को मिला। दोनों ही स्मार्टफोन 4K 30 FPS में सिनेमैटिक video रिकॉर्ड कर लेता है फ्रंट कैमरे से और रिजल्ट आप देख सकते हैं बहुत अच्छा आपको देखने को मिल जाएगा Samsung Galaxy S24 Ultra में, क्योंकि यहाँ पर आपको डिटेल्स ज़्यादा अच्छा देखने को मिल जाते हैं compare to iPhone 15 Pro। Samsung Galaxy S24 Ultra is better for front camera. अब देखते हैं कि सेल्फी कैमरे का परफॉर्मेंस नाइट मोड में कैसा रहता है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये फोटो मैंने कैप्चर किया हुआ है शाम के वक्त, जहां सूरज की रोशनी बिल्कुल ना के बराबर रहती है और रात होने ही वाला होता है, तो उस वक्त की ये फोटो है। आप देख सकते हैं ये है आईफोन की। एक बार फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ।
ये आप देख सकते हैं iPhone 15 Pro और ये है Samsung Galaxy S24 Ultra की। तो फोटो में जैसा कि आप देख सकते हैं सबसे ज़्यादा आपको क्लैरिटी देखने को मिलेगी सैमसंग के इमेज में, और यहाँ पर थोड़ा सा कलर को बूस्ट भी करने का कोशिश किया है। बट अगर आप यहाँ देखें तो यहाँ आपको कलर थोड़े फेडेड नज़र आएंगे, उतने अच्छे कलर भी नहीं है और डिटेल्स तो बिल्कुल नाम मात्र है, डिटेल्स है ही नहीं शाम के वक्त की फ़ोटो में। और वहीं अगर दूसरे फ़ोटो को हम देखें तो इस फ़ोटो में भी लगभग वही हाल है, बट यहाँ आपको कलर ज़्यादा अच्छे देखने को मिल रहे हैं Samsung Galaxy S24 Ultra में। और यहाँ थोड़ा फेड करने का कोशिश किया है, बट हाँ आसमान के कलर को लगभग ठीक तरीके से दिखाने की कोशिश किया है iPhone 15 Pro ने। वहीं अगर नेक्स्ट इमेज में देखें तो यहाँ अब लगभग रात हो चुका है और ये जो लाइट है ये वाइट लाइट है, मतलब एलईडी लाइट जो होता है उसका लाइट है। तो एलईडी लाइट में बिल्कुल मामला अलग हो जाता है। आप देख सकते हैं इमेज यहाँ प्लास्टिक ही जैसा दिख रहा है Samsung Galaxy S24 Ultra का। और यहाँ आप देख सकते हैं मेरा जो जैकेट का कलर है ये विंड चीटर है, तो विंड चीटर का जो कलर है वो थोड़ा बूस्ट करने की कोशिश किया है Samsung Galaxy S24 Ultra ने। और मेरे टी शर्ट का भी कलर जो है थोड़ा सा बूस्ट करने का कोशिश किया है Samsung Galaxy S24 Ultra ने। टोपी में भी आप देख सकते हैं डिटेल्स आपको ज़्यादा अच्छे देखने को मिल रहे हैं iPhone 15 Pro में, और Samsung Galaxy S24 Ultra ने वाइट वॉश कर दिया है डिटेल को, तो यहाँ आपको डिटेल्स ज़्यादा अच्छा iPhone 15 Pro में देखने को मिलता है। अब ये है स्टूडियो लाइट, मतलब लाइट बहुत अच्छा खासा था, मतलब येलो लाइट था। उस कंडीशन में अगर आप देखें तो कलर आपको ज़्यादा अच्छा देखने को मिलेगा Samsung Galaxy S24 Ultra में, जबकि iPhone 15 Pro ने स्टूडियो लाइट की वजह से क्या किया है, थोड़ा पीलापन ले आया है फोटो में, और इसी वजह से दाढ़ी का भी कलर जो है ना थोड़ा पीला हो गया है। और यहाँ अगर आप देखें Samsung Galaxy S24 Ultra में तो बहुत अच्छी तरीके से कलर को मेंटेन रखा है और डिटेल्स तो खैर अच्छा है ही Samsung Galaxy S24 Ultra में। और अब बात करते हैं पोर्ट्रेट सेल्फी की। तो आप यहाँ देख सकते हैं पोर्ट्रेट सेल्फी लेते वक्त जो सबसे ज़्यादा डिटेल्स मुझे देखने को मिला है वो है iPhone 15 Pro में। यहाँ अगर आप जूम करेंगे तो जूम करने पर भी आपको ज़्यादा अच्छा देखने को मिलेगा iPhone 15 Pro का इमेज, जबकि Samsung Galaxy S24 Ultra ने पता नहीं क्यों यहाँ प्लास्टिक जैसा फोटो कैप्चर करने की कोशिश किया है और डिटेल्स बिल्कुल भी नहीं है इस फोटो में। तो अगर पोर्ट्रेट मोड की बात करें तो पोर्ट्रेट मोड आपको ज़्यादा अच्छा देखने को मिलता है iPhone 15 Pro में, और वो चीज़ आप इस फोटो से भी देख सकते हैं। और पोर्ट्रेट का जो, और एक और चीज़ जो बैकग्राउंड में जो लाइट रहता है उसका इफेक्ट जो आता है ना वो ज़्यादा अच्छा देखने को मिलता है आपको iPhone 15 Pro में, जैसा कि यहाँ आप देख सकते हैं। और पोर्ट्रेट मोड में कलर भी आपको Samsung Galaxy S24 Ultra में थोड़े बूस्टेड देखने को मिलते हैं। ब्लर आपको दोनों में ही आपको एक जैसे देखने को मिलते हैं, दोनों में ही लगभग ठीक ठाक ब्लर देखने को मिल जाता है। बट iPhone 15 Pro का ब्लर मुझे ज़्यादा नेचुरल लगा है, जैसा कि आप इस फोटो में देख सकते हैं। और वहीं एक बार फिर से स्टूडियो लाइट में फोटो कैप्चर करने की हमने कोशिश किया और आप देख सकते हैं स्टूडियो लाइट में ज़्यादा अच्छा आपको फोटो iPhone 15 Pro में देखने को नहीं मिलता है, आपको Samsung Galaxy S24 Ultra में ज़्यादा अच्छा फोटो देखने को मिल जाता है। अब बात करते हैं फ्रंट कैमरे से लो लाइट में video रिकॉर्डिंग की। तो जैसा कि आप देख सकते हैं इन दोनों video को मैंने रिकॉर्ड किया है लो लाइट में, और लो लाइट में कलर अगर देखा जाए ना तो ज़्यादा अच्छा देखने को मिलेगा आपको Samsung Galaxy S24 Ultra में, ज़्यादा आई प्लीजिंग कलर देखने को मिलेगा और डिटेल्स भी मेरे ख्याल से ज़्यादा अच्छा देखने को मिल रहा है Samsung Galaxy S24 Ultra में, जबकि आईफोन में थोड़ा सा फेडेड कलर आपको देखने को मिल जाते हैं। और जहाँ तक स्टेबिलिटी की बात करें तो दोनों ही स्मार्टफोन में इक्वली स्टेबल आपको video देखने को मिल जाता है। इसके बाद फिर हमने ब्लर बैकग्राउंड वाली video रिकॉर्ड करना चाहा दोनों ही स्मार्टफोन के फ्रंट कैमरे से, that is cinematic video. तो सिनेमैटिक video में भी मैंने देखा कि Samsung Galaxy S24 Ultra ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर रहा है कंपेयर टू iPhone 15 Pro। और उसके बाद फिर स्टूडियो लाइट कंडीशन में भी मैंने देखा तो स्टूडियो लाइट कंडीशन में भी Samsung Galaxy S24 Ultra बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है कंपेयर टू iPhone 15 Pro। मतलब स्टूडियो लाइट में तो कोई मुकाबला ही नहीं है Samsung Galaxy S24 Ultra का फ्रंट कैमरे का। iPhone 15 Pro बहुत ज़्यादा पीछे रह जाता है स्टूडियो लाइटिंग कंडीशन में। इसके अलावा एक और चीज़ आप नोटिस करोगे कि iPhone 15 Pro का फ्रंट कैमरा जो है ना, फ्लेयर को अच्छी तरीके से हैंडल नहीं कर पाता है, और Samsung Galaxy S24 Ultra ने बहुत अच्छी तरीके से हैंडल किया हुआ है फ्लेयर को। आपको लाइट के फ्लेयर्स देखने को मिलेंगे ही नहीं Samsung Galaxy S24 Ultra में। Now the rear camera. So start करते हैं अल्ट्रा वाइड शॉट्स से, और आप देख सकते हैं दोनों ही स्मार्टफोन ने अल्ट्रा वाइड शॉट्स बहुत अच्छी तरीके से कैप्चर किया हुआ है, बट कलर जो है ना थोड़े से डल आपको नजर आएंगे Samsung Galaxy S24 Ultra में। यहाँ आप देख सकते हैं थोड़ा काला हो चुका है ये चीज, और ये पोर्शन आप आईफोन में देख सकते हैं बहुत अच्छी तरीके से मेंटेन है। यहाँ आप देख सकते हैं ये है iPhone 15 Pro की फोटो, और ये जो है ये है Samsung Galaxy S24 Ultra की फोटो, और ये रहा अल्ट्रा वाइड फोटो। और अब देखते हैं वन एक्स की फोटो। वन एक्स में भी आप देख सकते हैं डिटेल्स आपको एक जैसे दोनों में देखने को मिल जाते हैं, और दोनों में भी कलर आपको एक जैसे देखने को मिल जाते हैं। आईफोन जो है थोड़ा कूलर टोन में फोटो कैप्चर करता है और सैमसंग जो है थोड़ा वार्म टोन में फोटो कैप्चर कर रहा है, बट डिटेल्स में आपको उतना अंतर नहीं दिखेगा। बट फिर भी अगर आप जूम करोगे तो जूम करने पर आपको थोड़े बहुत ज़्यादा डिटेल्स नज़र आएंगे आईफोन की फुटेज में, बाकी ऐसा कोई प्रॉब्लम आपको नहीं दिखेगा। और टू एक्स में भी आपको सेम रिजल्ट देखने को मिल जाएगा, यहाँ आप देख सकते हैं। और थ्री एक्स में भी आपको सेम रिजल्ट देखने को मिलता है। iPhone 15 Pro में आपको ज़्यादा अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे, ज़्यादा डिटेल्स देखने को मिलेंगे, और कलर भी आपको क्लोज टू नेचुरल देखने को मिल जाएगा। अगर मैं दोनों को जूम करूं तो आप देख सकते हो कि आईफोन की फुटेज जो है ज़्यादा डिटेल्स के साथ है और सैमसंग की फुटेज में उतने डिटेल्स नहीं है। बट जैसे ही आप फाइव एक्स पे स्विच करते हो तो फाइव एक्स में क्या होता है ना, फाइव एक्स के लिए डेडिकेटेड लेंस है Samsung Galaxy S twenty four Ultra में, और यहाँ से मामला उल्टा हो जाता है। फाइव एक्स में आपको ज़्यादा डिटेल्स देखने को मिलेगा Samsung Galaxy S twenty four Ultra में कंपेयर टू आईफोन। यहाँ आप देख सकते हैं कितने अच्छी तरीके से डिटेल मेंटेन किया हुआ है Samsung Galaxy S twenty four Ultra में कंपेयर टू आईफोन।
और यही चीज़ आपको टेन एक्स में भी देखने को मिलेगा। ये टेन एक्स की फुटेज है, टेन एक्स में भी आपको डिटेल्स ज़्यादा अच्छे देखने को मिलेंगे इसमें कंपेयर टू दिस वन. और उसके बाद फिर फिफ्टीन एक्स की बात करें तो फिफ्टीन एक्स में भी आपको सेम चीज़ देखने को मिल जाएगा, ज़्यादा डिटेल्स आपको देखने को मिलेगा Samsung Galaxy S twenty four Ultra में। यहाँ मैं जूम करके दिखा देता हूँ, ये आप देख सकते हैं। और सैमसंग इससे एक कदम और आगे जा सकता है, ये हंड्रेड एक्स में भी फोटो कैप्चर कर सकता है। और ये रही इसके हंड्रेड एक्स की फ़ोटो जो कि आईफोन कर ही नहीं सकता है। और अगर मैं इसको जूम करूँ तो लगभग नहीं, वैसा तो रिजल्ट नहीं आ रहा है। इसमें कलर भी बहुत अच्छे आ रहे हैं, इसमें कलर आपको वैसे देखने को नहीं मिल रहे हैं। सो ये एक एडवांटेज आपको देखने को मिल जाता है कि आप हंड्रेड एक्स तक जूम कर सकते हो Samsung Galaxy S twenty four Ultra में। अब बात करते हैं पोर्ट्रेट मोड में फोटोग्राफी की। तो आप देख सकते हैं दोनों स्मार्टफोन से मैंने पोर्ट्रेट मोड में फोटो कैप्चर किया हुआ है। ये है Samsung Galaxy S twenty four Ultra का और ये है iPhone 15 Pro का फोटो। और दोनों में आपको ऐसे कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिलेंगे, बट अगर आप जूम करोगे दोनों ही फोटो का तो आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। ये जो यमराज का बाल है यहाँ बहुत अच्छी तरीके से मेंटेन्ड है ये, बट यहाँ इसने उड़ा दिया है Samsung Galaxy S twenty four Ultra ने। और सिर्फ इतना ही नहीं, यहाँ हाईलाइट भी बहुत ज़्यादा किया गया है और यहाँ हाईलाइट नहीं है। खैर पोर्ट्रेट की बात हो रही थी तो पोर्ट्रेट में आप देख सकते हैं बहुत अच्छी तरीके से पोर्ट्रेट मोड को कैप्चर किया हुआ है सैमसंग गैलेक्सी iPhone 15 Pro ने, और एज डिटेक्शन भी बहुत अच्छी तरीके से किया है। और सिर्फ इतना ही नहीं, अगर आप इसके दुपट्टे में देखें तो टेक्सचर आपको ज़्यादा अच्छा देखने को मिल जाएगा, क्योंकि डिटेल्स जो है ना बहुत ज़्यादा कैप्चर करता है iPhone 15 Pro compare to Samsung Galaxy S twenty four Ultra. ये आप देख सकते हैं दुपट्टे का कलर भी थोड़ा बढ़ाने का कोशिश किया है Samsung Galaxy S twenty four Ultra ने। और वहीं पर अगर आप इसके कान के साइड में देखो तो यहाँ भी एज को बहुत अच्छी तरीके से डिटेक्ट किया है iPhone 15 Pro ने, जबकि Samsung Galaxy S twenty four Ultra ने यहाँ अच्छी तरीके से डिटेक्ट नहीं किया, इसने बैकग्राउंड को भी फोरग्राउंड मान लिया है। और दाढ़ी को तो इतने अच्छी तरीके से ट्रिम किया है कि ऐसा लग रहा है कि फोटो को एडिट करके बैठा दिया गया है। सिर्फ यही नहीं, यहाँ भी आपको सेम चीज़ देखने को मिल जाता है, जबकि आईफोन ने बहुत अच्छी तरीके से मेंटेन किया हुआ है। ये ये थी वन एक्स की फोटो। अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ टू एक्स की फोटो। टू एक्स में भी आपको लगभग सेम रिजल्ट देखने को मिलेगा। और अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ थ्री एक्स की फोटो। ये थ्री एक्स की फोटो है और यहाँ भी आपको सेम रिजल्ट देखने को मिलता है। कलर आपको ज़्यादा अच्छा और एक्यूरेट देखने को मिलता है iPhone 15 Pro में, और यहाँ कलर उतने अच्छे देखने को नहीं मिलता है। एक और चीज़ अगर आप यहाँ पर नोटिस करोगे तो आप देख सकते हो क्राउन को यहाँ गायब कर दिया है इसने, और यहाँ इंटैक्ट है, बिल्कुल वैसा ही है। और बाल तो सारे फोटो में यहाँ वाले बाल इसने गायब ही कर दिए हैं। इसके अलावा दिन के समय जब मैं फोटो ले रहा था तो उस वक्त भी मुझे एक फ़ोटो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक लगा, जिसमें अगेंस्ट में सन था और फ्रंट में मेरा हाथ था जिसमें मैंने चश्मा पकड़ा हुआ था। दोनों में से कोई भी स्मार्टफोन अच्छी तरीके से फोकस कर ही नहीं पा रहा था, क्योंकि ये बहुत ही चैलेंजिंग सिचुएशन था जिसमें स्मार्टफोन दोनों में से कोई भी स्मार्टफोन अच्छी तरीके से फोकस नहीं कर पा रहा था और किसी ने भी हाथ में फोकस नहीं किया है और ना ही चश्मे में फोकस किया है किसी ने भी। और दूसरा जब मैंने फ़ोटो लिया तो वहाँ आप देख सकते हैं कुछ भी मैंने नहीं रखा है और दोनों में एक जैसे फोटो नज़र आ रहे हैं, बट स्टिल आपको एक रिफ्लेक्शन दिखेगा सूरज का, जो कि यहाँ पर आपको दिख रहा है iPhone 15 Pro की इमेज में, और सैमसंग की इमेज में आपको ऐसा कोई रिफ्लेक्शन नहीं नज़र आएगा। बट नेक्स्ट जो फोटो आप देखने वाले हो उसमें आपको समझ में आएगा कि फोकसिंग इशू थोड़ा बहुत सैमसंग में है, जैसे कि इस फोटो का आप देखो, यहाँ आप देख सकते हैं बहुत अच्छी तरीके से आईफोन ने मेरे हाथ में फोकस किया हुआ है, बट सैमसंग नहीं कर पाया है। और सिर्फ एक फ़ोटो नहीं, मैंने बार बार फोटो कैप्चर किया और हर बार मुझे यही नज़र आया। आप देख सकते हैं सैमसंग ने इस दीवार पे फोकस किया हुआ है, यहाँ फोकस कर ही नहीं पा रहा है। नेक्स्ट इस फोटो में भी आप देख सकते हैं आईफोन ने बहुत अच्छे तरीके से फोकस किया हुआ है, बट सैमसंग ने अभी भी फिर से फोकस नहीं किया है। सो, ये थोड़ा बहुत प्रॉब्लमेटिक लगा मुझे। एक और चीज़ मैंने नोटिस किया iPhone 15 Pro में कि चाहे आप फुटेज अल्ट्रा वाइड से लो, वन एक्स से, टू एक्स, फाइव एक्स या फिफ्टीन एक्स पे लो, आपको कलर एक जैसे देखने को मिलेंगे, जबकि Samsung Galaxy S24 Ultra में कलर वेरी करता है। जैसे ही आप अल्ट्रा वाइड से one X, two X, three X, five X या फिर हंड्रेड एक्स में जाते हो तो कलर थोड़े से वेरी करते हैं। Now let's talk about the cinematic video. हाँ, आईफोन की भाषा में सिनेमैटिक video और ऐसे कहें तो बोके इफेक्ट वाली video, यानी कि ब्लर बैकग्राउंड वाली video. आप देख सकते हैं दोनों ही स्मार्टफोन ने ब्लर बैकग्राउंड वाली video बहुत अच्छी तरीके से कैप्चर किया हुआ है, बट दोनों ही स्मार्टफोन में एक डिमेरिट है, जहां बहुत ज़्यादा एजेस शार्प होते हैं वहां दोनों में से कोई भी स्मार्टफोन अच्छी तरीके से एज को डिटेक्ट नहीं कर पाता है और उस एरिया को कमोबेश ब्लर कर ही देता है। जैसा कि आप देख सकते हैं इस यमराज के क्राउन के पोर्शन में आपको लगभग दोनों ही स्मार्टफोन में ब्लर देखने को मिल जाएगा, बट आईफोन ने ज़्यादा अच्छी तरीके से एज डिटेक्ट किया हुआ है और आईफोन की फुटेज कंपैरेटिवली आपको ज़्यादा अच्छी देखने को मिलेगी। इसके अलावा कलर भी आपको ज़्यादा अच्छा देखने को मिलेगा iPhone 15 Pro की फुटेज में। अब देख लेते हैं साउंड की क्वालिटी किसमें आपको ज़्यादा अच्छा देखने को मिलती है, और इन भाई साहब का मैसेज भी सुन लेते हैं।
तो जैसा कि आपने देखा, हमने और चित्रगुप्त ने कैसे मिलके सामने समाधान निकाला कि मृत्यु होने के बाद इंसान कहाँ को जाते हैं, तो हमें उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी उठानी है। लेकिन आपके पास तो आपका जीवन है, तो उस जीवन को संभालने के लिए आपको अपना काम स्वयं करना चाहिए, अपनी दायित्व स्वयं उठाना चाहिए। धन्यवाद।
और चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।
अब बात करते हैं मैक्रो शॉट्स की, तो मैक्रो शॉट्स में मुझे कोई खास अंतर नहीं दिखा, दोनों एक ही जैसे मैक्रो शॉट्स ले लेते हैं, इसमें कोई अंतर आपको देखने को नहीं मिलेगा। अब बात करते हैं एक्शन मोड या फिर स्टेबलाइजेशन की, कि दोनों ही स्मार्टफोन कितने अच्छे तरीके से video को स्टेबलाइज कर पाता है या फिर स्टेबल मोड में कितने अच्छे तरीके से video रिकॉर्ड कर पाता है। तो आप देख सकते हैं ज्यादा अच्छा स्टेबल video रिकॉर्ड कर पाता है Samsung Galaxy S24 Ultra compare to iPhone 15 Pro।
बट iPhone 15 Pro में जो रेजोल्यूशन है वो ज़्यादा है compare to Samsung Galaxy S24 Ultra। iPhone में आप रिकॉर्ड कर सकते हैं 2.8 के video 60 फ्रेम पर सेकंड में और Samsung Galaxy S24 Ultra में आप रिकॉर्ड कर सकते हैं 2.5 के video 60 फ्रेम पर सेकंड में। अब बात करते हैं नॉर्मल video रिकॉर्डिंग की। तो दोनों ही स्मार्टफोन 4K 60 FPS में नॉर्मली video रिकॉर्ड कर लेता है अपने रेयर कैमरे से और नॉर्मली भी आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा डेप्थ ऑफ फील्ड दोनों ही स्मार्टफोन में आपको देखने को मिल जाता है, मतलब ब्लरी बैकग्राउंड कितना अच्छा देखने को मिल जाता है। और बिना स्टेबलाइजेशन ऑन किए हुए भी दोनों ही स्मार्टफोन बहुत अच्छी तरीके से फुटेज को स्टेबलाइज कर लेता है। अगर आप video की क्वालिटी पे ध्यान दें तो आपको समझ में आएगा कि ओवर द टाइम सैमसंग ने बहुत अच्छा काम किया है video में और लगभग आईफोन के ही जैसा video क्वालिटी दे पा रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं इन फुटेज में। मुझे बहुत कम अंतर दिखाई दे रहा है दोनों ही फुटेज में। Well done Samsung, great video quality. अब बात करते हैं स्लो मोशन की। तो जब मैं रिकॉर्ड कर रहा था तो दोनों ही स्मार्टफोन में दिखा रहा था कि 1080p 240 फ्रेम पर सेकंड में दोनों ही स्मार्टफोन स्लो मोशन में video रिकॉर्ड कर लेता है। बट रिकॉर्ड करने के बाद जब मैं देख रहा हूं तो सैमसंग का फुटेज बहुत ज़्यादा स्लो कर देता है, जबकि आईफोन उतना स्लो नहीं कर पाता है। मुझे लगता है कि सैमसंग ने 960 FPS पे रिकॉर्ड किया हुआ है, जबकि इसने 240 FPS पे रिकॉर्ड किया हुआ है। वेल, डिटेल आपको दोनों ही स्मार्टफोन में बहुत अच्छे देखने को मिल जाते हैं, बट कलर जो है ज़्यादा अच्छे आपको देखने को मिलेंगे iPhone 15 Pro में और सैमसंग में थोड़े डल कलर आते हैं। अब बात करते हैं अल्ट्रा वाइड वीडियोस की, या फिर वन एक्स, टू एक्स या थ्री एक्स जब हम अलग अलग लेंस में शिफ्ट होते हैं तो किस स्मार्टफोन में आपको ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। So first let's start with the ultra wide shots. तो आप देख सकते हैं अल्ट्रा वाइड में दोनों ही स्मार्टफोन में video का क्वालिटी एक जैसा आपको देखने को मिल जाएगा, दोनों में कोई अंतर आपको देखने को नहीं मिलेगा। आईफोन में आपको थोड़ा कूलर टोन देखने को मिलता है, जबकि Samsung Galaxy S24 Ultra में आपको थोड़ा वार्मर टोन देखने को मिल जाता है। और जैसे ही हम 1x पे शिफ्ट करते हैं तो 1x में भी हमको सेम रिजल्ट देखने को मिलता है, बट जैसे ही हम लेंस को शिफ्ट कर रहे हैं 1x से 2x, 2x से 3x, तो वहां आप देख सकते हैं थोड़ा जंप देखने को मिल रहा है Samsung Galaxy S24 Ultra में, मतलब पता चल जाता है कि लेंस शिफ्ट हो रहा है। जबकि iPhone 15 Pro में जूम बहुत ही स्मूथली हो रहा है, मतलब पता ही नहीं चलता है कि कब हम 1x से 2x में गए या 2x से 3x में गए, बिल्कुल भी नहीं पता चलता है, बहुत ही स्मूथली शिफ्ट हो रहा है। और वहीं अगर कलर की बात करें तो कलर आपको ज्यादा अच्छा देखने को मिल जाता है iPhone 15 Pro में। Samsung Galaxy S24 Ultra में आपको थोड़ा ओवर सेचुरेटेड कलर देखने को मिलता है, जो कि ज्यादा आई प्लीजिंग लगता है और ज्यादातर लोगों को, मास ऑडियंस को यही पसंद आने वाला है Samsung Galaxy S24 Ultra की video. इसके अलावा एक और एडवांटेज आपको देखने को मिल जाता है Samsung Galaxy S24 Ultra में कि यहाँ लेंस शिफ्ट होने के बाद जो स्टेबिलिटी है, मतलब कोई भी लेंस से आप video रिकॉर्ड करें, स्टेबिलिटी आपको ऐसा देखने को मिलता है जैसा कि मानो हमने कोई स्टैंड पे फोन को रख दिया है और video रिकॉर्ड हो रही है, बट ऐसा नहीं है गाइस। मैंने दोनों स्मार्टफोन को एक गोरिल्ला पॉड पे माउंट किया हुआ है और गोरिल्ला पॉड मेरे हाथ में है और मेरा हाथ बहुत ज्यादा हिल रहा है, वो आप नोटिस कर सकते हैं आईफोन की वीडियोज से। बट सैमसंग ने स्टेबिलिटी इतने अच्छी तरीके से मेंटेन किया हुआ है कि पता ही नहीं चलता है कि स्मार्टफोन स्टैंड पे रखा हुआ है या फिर मेरे हाथ में हैंड हेल्ड है। और उसके बाद फिर हम लास्ट चले जाते हैं मैक्सिमम जूम पे, वो है नाइन एक्स जो कि हम iPhone 15 Pro से कर सकते हैं। सैमसंग में थोड़ा और आगे भी जाया जा सकता है, बट ओवरऑल अगर क्वालिटी की बात करें तो आपको Samsung Galaxy S24 Ultra में ज़्यादा अच्छा फुटेज देखने को मिल जाएगा कंपेयर टू iPhone 15 Pro। तो स्टार्ट करते हैं नाइट मोड में अल्ट्रा वाइड फोटोग्राफी की। तो आप देख सकते हैं ये दोनों फोटो मैंने अल्ट्रा वाइड एंगल से लिया हुआ है दोनों ही स्मार्टफोन से, और दोनों में आप देख सकते हैं डिटेल्स आपको ज़्यादा अच्छा देखने को मिल जाएंगे Samsung Galaxy S24 Ultra में, जबकि कलर आपको ज़्यादा अच्छा देखने को मिलेगा iPhone 15 Pro में। मतलब iPhone 15 Pro की इमेज जो है ना लोगों को ज़्यादा आई प्लीजिंग लग सकती है, बट मुझे ज़्यादा अच्छा लग रहा है Samsung Galaxy S24 Ultra की फोटो, क्योंकि इसमें डिटेल्स ज़्यादा है कंपेयर टू iPhone 15 Pro। और सेम चीज़ आपको देखने को मिल जाता है वन एक्स में। ये देख सकते हैं वन एक्स की फोटो है और वन एक्स में भी आपको सेम चीज़ देखने को मिल जाएगा। अगर आप जूम करोगे फर्दर तो आपको डिटेल्स ज़्यादा नजर आएंगे Samsung Galaxy S24 Ultra में कंपेयर टू iPhone 15 Pro। और यहाँ आप कलर देख सकते हो तो कलर ज़्यादा एक्यूरेट आपको नज़र आएगा iPhone 15 Pro में, बट डिटेल्स आपको ज़्यादा अच्छा नज़र आएगा Samsung Galaxy S24 Ultra में। और ये आप कोई भी लेंस में स्विच करो, नाइट मोड में आपको ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देगा Samsung Galaxy S24 Ultra compare to iPhone 15 Pro। इस फोटो में भी आप देख सकते हैं यहाँ आपको ज़्यादा अच्छा डिटेल्स नज़र आ रहा होगा Samsung Galaxy S24 Ultra वाली फोटो में, और आईफोन में उतना अच्छा डिटेल्स नज़र नहीं आ रहा है। और उसके बाद फिर हमने अलग-अलग लेंस में स्विच करके देखा है, आप देख सकते हैं हमेशा आपको डिटेल्स ज़्यादा अच्छा नज़र आएगा Samsung Galaxy S24 Ultra में। या ये टेन एक्स है और ये है फिफ्टीन एक्स की फ़ोटो। यहाँ भी आप देख सकते हैं कितना अच्छा डिटेल्स है सैमसंग की इमेज में, जबकि आईफोन की इमेज में डिटेल्स है ही नहीं। ओके, तो अब बात करते हैं कुछ ऐसे फोटो की जिससे मैंने शुरुआत किया शाम का फोटो लेना। आप देख सकते हैं पूरी तरीके से अंधेरा नहीं हुआ है, आसमान अभी भी थोड़ा बहुत साफ है और लोगों ने लाइट जलाना शुरू कर दिया है। यहाँ आप देख सकते हैं ये दीवार में भी पूरी तरीके से अंधेरा नहीं हुआ है, ये दीवार भी साफ आप देख सकते हैं। और यहाँ है क्या कि इस लाइट का मुझे रिफ्लेक्शन यहाँ पर दिखा और फ्लेयर भी अच्छी तरीके से मैनेज नहीं कर पा रहा था iPhone 15 Pro, तो मैंने ये फोटो कैप्चर कर लिया। और उसके बाद फिर कुछ देर बाद जब पूरी तरीके से अंधेरा हो गया तो उस वक्त भी मैंने एक फ़ोटो कैप्चर किया। इस फोटो में यहाँ इसका रिफ्लेक्शन यहाँ बन रहा है इस लाइट का, पता नहीं कैसे बन रहा है, मुझे भी समझ में नहीं आ रहा है। और Samsung Galaxy S24 Ultra में भी यहाँ पर बन रहा है, बट बहुत कम नज़र आ रहा है। बट अगर आप गौर से देखें तो आपको एक और चीज़ समझ में आएगा कि ये जो लाइट है, ये चौकर चौकर जो लाइट है, इसका भी रिफ्लेक्शन आपको यहाँ दिखेगा। कहाँ से रिफ्लेक्ट हो रहा है मुझे पता नहीं, मुझे लगता है यहाँ से रिफ्लेक्ट हो रहा होगा, बट हाँ सैमसंग में बिल्कुल नज़र नहीं आ रहा है। मतलब सैमसंग ने बहुत अच्छी तरीके से मैनेज किया हुआ है रिफ्लेक्शन को।
तो ये नाइट शॉट्स में मुझे थोड़े प्रॉब्लमेटिक फोटो लगे। अब मैं बहुत ज़्यादा क्यूरियस था नाइट मोड में, पोर्ट्रेट मोड में फोटो कैप्चर करने के लिए, क्योंकि डे लाइट में तो ज़्यादातर स्मार्टफोन पोर्ट्रेट मोड में फोटो कैप्चर कर लेता है क्योंकि लाइट होता है। बट आईफोन में अगर देखा जाए तो उसमें लाइडार सेंसर है जो कि नाइट में भी डेप्थ को बहुत अच्छी तरीके से मेजर कर लेता है और बहुत अच्छा नेचुरल बोके इफेक्ट दे सकता है। तो मैंने ये एक चैलेंजिंग लाइट सिचुएशन में फोटो कैप्चर करना चाहा, जिसमें पीछे आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा लाइट है और आगे इस फेस में लाइट नहीं पड़ रहा है या फिर पूरे बॉडी पे लाइट नहीं पड़ रहा है, बहुत कम लाइट पड़ रहा था। तो उस वक्त मैंने ये फोटो कैप्चर किया। आप देख सकते हैं दोनों ही स्मार्टफोन बहुत अच्छी तरीके से फोटो कैप्चर किया हुआ है और ब्लर अगर देखा जाए तो ज़्यादा नेचुरल नजर आ रहा है आईफोन की फुटेज में। और अगर बात करें एज डिटेक्शन की, तो जूम करके आप देख सकते हैं एज कितने अच्छी तरीके से डिटेक्ट कर पाया है iPhone 15 Pro ने, और सैमसंग ने उतने अच्छी तरीके से एज को डिटेक्ट नहीं कर पाया है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ बाल जो है वो बिल्कुल गायब हो चुके हैं, जबकि यहाँ आप देख सकते हैं आईफोन वाली फुटेज में बाल नजर आ रहे हैं। ये थोड़े-थोड़े जो बाल हैं ये नजर आ रहे हैं और पूरे सर में जो बाल उभरे हुए हैं, मतलब जो निकले हुए हैं वो सारे नजर आ रहे हैं। बट यहाँ सैमसंग ने पूरी तरीके से साफ करके पूरा गोल कर दिया है, ऐसा लग रहा है कि फोटोशॉप से निकाला है और फोटोशॉप करके लगा दिया है फोटो को। बट आईफोन ने बहुत अच्छी तरीके से एज को डिटेक्ट किया है और ब्लर बहुत अच्छा मेंटेन किया हुआ है। इसके बाद फिर हमने एक फ़ोटो लिया जिसमें थोड़े बहुत लाइट थे और यहाँ आप देख सकते हैं सैमसंग ने चेहरे को बहुत ज़्यादा लाइट डालने की कोशिश की है और इसको गोरा बनाने का कोशिश किया है, जहाँ से डिटेल्स जो है ना लगभग गायब हो जाते हैं, जबकि आईफोन ने बिल्कुल नेचुरल रखा है। टोपी का भी कलर आप देख सकते हैं ये बिल्कुल नेचुरल है, मफलर का भी कलर ये बिल्कुल नेचुरल है। बट सैमसंग ने थोड़ा बूस्ट करने का कोशिश किया है या फिर व्हाइट वॉश करने का कोशिश किया है, जिसकी वजह से कलर ऐसा देखने को मिल रहा है। ज़्यादातर लोगों को ये फोटो ज़्यादा अच्छा लगेगा, बट अगर आपको थोड़ा सा भी कैमरे का नॉलेज है तो आपको ये फोटो ज़्यादा अच्छा लगने वाला है। खैर ये जो फोटो है ये ब्लर करके मैंने नहीं लिया है, ये नेचुरल फोटो है, बिल्कुल ऐसे ही मैंने लिया है। और अब मैं लेता हूँ वन एक्स में ब्लर बैकग्राउंड के साथ फोटो, मतलब पोर्ट्रेट मोड में। तो ये है वन एक्स पोर्ट्रेट मोड में फोटो, आप देख सकते हैं कितना अच्छा दिख रहा है। दोनों ही स्मार्टफोन में बहुत अच्छा दिख रहा है, बट हाँ कलर ज़्यादा अच्छा आपको देखने को मिल जाएगा आईफोन वाली फुटेज में। और एज डिटेक्शन भी ज़्यादा अच्छा आपको देखने को मिल जाएगा आईफोन वाली फुटेज में। सैमसंग में थोड़ा सा एज को स्मूथ करने की कोशिश करता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं फोटो के जो थोड़े बहुत रोएं निकले हुए हैं वो यहाँ आपको नज़र आ रहे हैं, बट यहाँ तो बिल्कुल नज़र ही नहीं आ रहा है। और डिटेल्स भी आपको ज़्यादा अच्छा नज़र आ रहा है आईफोन वाली फुटेज में। इसके बाद फिर टू एक्स में देख लेते हैं। टू एक्स में भी आपको सेम चीज़ देखने को मिल जाता है, बट एक चीज़ आप नोटिस करोगे, जैसे जैसे टू एक्स, थ्री एक्स या और भी ज़्यादा जूम करोगे फोटो को और उसमें ब्लर बैकग्राउंड वाली फोटो कैप्चर करने की कोशिश करोगे तो एज डिटेक्शन टू एक्स के बाद जो है ना वो उतना अच्छे तरीके से नहीं कर पाता है आईफोन यहाँ थोड़ा आपको आर्टिफिशियल ब्लर देखने को मिल जाता है या फिर आर्टिफिशियल एज डिटेक्शन देखने को मिल जाता है। बट सैमसंग बहुत अच्छी तरीके से एज को डिटेक्ट कर पाता है टू एक्स में, थ्री एक्स में, क्योंकि इसके पास डेडिकेटेड लेंस है जिसकी वजह से ये काम कर पाता है। यहाँ आप देख सकते हैं आईफोन की फुटेज में थोड़ा सा आपको ऐसा लगेगा कि कोई एप्लीकेशन के थ्रू एडिट करके ऐसा किया गया है, बट नहीं, ये रियल फोटो है, मैंने कोई भी एडिट नहीं किया है। और ये रहा थ्री एक्स की फोटो और इसमें भी आप देख सकते हैं एज अच्छी तरीके से डिटेक्ट नहीं कर पाया है आईफोन ने। अब बात करते हैं स्टूडियो लाइट में videography की। तो देख सकते हैं दोनों स्मार्टफोन से मैंने फोर की video रिकॉर्ड किया है 60 फ्रेम पर सेकंड में, और डिटेल्स आपको ज़्यादा अच्छा देखने को मिलता है iPhone 15 Pro की फुटेज में। और सिर्फ डिटेल्स ही नहीं, कलर भी ज़्यादा आपको अच्छा देखने को मिलता है iPhone 15 Pro की फुटेज में। और ज़्यादातर लोगों को iPhone 15 Pro की फुटेज ज़्यादा पसंद आने वाली है। But Samsung Galaxy S24 Ultra की फुटेज देखें तो वो थोड़ा डल नज़र आ रहा है, बट रियलिटी ये है कि क्लोज टू नेचुरल कलर जो है ना वो आपको Samsung Galaxy S24 Ultra वाली फुटेज में देखने को मिल रही है। आईफोन में थोड़ा सा बूस्टेड मुझे लग रहा है। एक और बात, यहाँ जो आप video के बैकग्राउंड में ब्लर देख पा रहे हैं वो नेचुरल ब्लर है, ये हमने कोई आर्टिफिशियल ब्लर ऐड नहीं किया है या, या फिर सिनेमेटिक मोड में video रिकॉर्ड नहीं किया है। और फोर के सिक्सटी एफ पी एस में अगर नाइट video की बात करें, मतलब लो लाइट video की, तो आप देख सकते हैं कलर आपको ज़्यादा अच्छे देखने को मिलते हैं iPhone 15 Pro की video में। और यहाँ मुझे एक चीज़ में प्रॉब्लम लगा है कि कभी-कभी जो है ना फ्लेयर आ जाते हैं आईफोन की फुटेज में, जबकि सैमसंग की फुटेज में फ्लेयर नहीं आते हैं। और रोड में जो गाड़ियां चल रही है उनके जो लाइट्स हैं, लाइट्स को बहुत अच्छी तरीके से कैप्चर कर पा रहा है iPhone 15 Pro, जबकि Samsung Galaxy S24 Ultra जो है ऐसा लग रहा है कि पूरे रोड में लाइट बिछाया हुआ है या फिर आग लगा हुआ है, वैसा video कैप्चर कर रहा है Samsung Galaxy S24 Ultra। But iPhone 15 Pro बहुत अच्छी तरीके से लाइट को मैनेज कर पा रहा है लो लाइट में। ओके, तो अब लास्ट में बात करते हैं कुछ ऐसे चीज़ों की जो कि सिर्फ और सिर्फ आप Samsung Galaxy S24 Ultra से कर सकते हैं और आईफोन से आप बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं। सो, पहला है dual video mode. Dual video mode यानी कि फ्रंट और रेयर कैमरा दोनों से ही एक साथ video रिकॉर्ड कर सकते हैं आप Samsung Galaxy S24 Ultra में, और ये चीज़ आप आईफोन से बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं। iPhone 15 Pro हो या iPhone 15 Pro Max हो, दोनों में किसी में भी आपको ये फीचर्स देखने को नहीं मिलता है। दूसरा एक चीज़ है कि आप 100x तक जूम कर सकते हो और ये चीज़ आप आईफोन में नहीं कर सकते हो। 100x तक जूम करने के बाद भी आप फोटो की क्वालिटी आपको अच्छा देखने को मिल जाएंगी और डिटेल्स यूज करने लायक होते हैं। इसके अलावा एक और चीज़ आपको देखने को मिल जाता है night photography, जिसमें Samsung Galaxy S24 Ultra चांद की फोटो को बहुत अच्छी तरीके से कैप्चर कर लेता है। और ये थोड़ा कंट्रोवर्शियल भी रहा है क्योंकि ये एक्चुअल फोटो नहीं लेता है चांद की, थोड़े मॉडिफाई करके खुद से लेता है फोटो। बाकी ये एक्स्ट्रा फीचर्स है इसलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ। ओके, सो अब बात करते हैं हम अपने फाइनल कंक्लूजन की।
तो कंक्लूजन पे पहुंच पाना थोड़ा मुश्किल हो रहा था मेरे लिए, क्योंकि दोनों ही स्मार्टफोन बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं और दोनों में ही अगर देखा जाए तो कहीं-कहीं पर Samsung Galaxy S24 Ultra ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर लेता है और कहीं-कहीं पर iPhone 15 Pro ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर पाता है। जहां तक बात करें फोटो की, तो फोटो में आपको डिटेल्स ज़्यादा अच्छा देखने को मिल जाता है Samsung Galaxy S24 Ultra में, और जूम भी करें तो आप बहुत ज़्यादा दूर तक जूम कर सकते हैं, इसमें night photography भी बहुत अच्छा तरीके से कर सकते हैं। बट ओवरऑल अगर देखा जाए तो मैंने एक चीज़ नोटिस किया है कि कलर एक्यूरेसी वो आपको ज़्यादा अच्छा iPhone 15 Pro में देखने को मिल जाता है compare to Samsung Galaxy S24 Ultra। और जहां बात आती है फ्रंट कैमरे से video की, तो video में डिटेल्स आपको ज़्यादा अच्छा देखने को मिल जाएंगे again Samsung Galaxy S24 Ultra में, और कलर एक्यूरेसी ज़्यादा अच्छा आपको iPhone 15 Pro में देखने को मिल जाता है, और video में भी लगभग वैसा ही सिचुएशन आपको देखने को मिल जाता है। बट रेयर कैमरे से video की बात करें तो वो आपको ज़्यादा अच्छा देखने को मिल जाएगा iPhone 15 Pro में, और Samsung Galaxy S24 Ultra में कलर थोड़े बहुत कभी-कभी ट्वीक हो जाते हैं और डिटेल्स भी थोड़े बहुत कभी-कभी मिस हो जाते हैं। बट ओवरऑल मैं कहूँगा कि Samsung ने Samsung Galaxy S23 Ultra से बहुत अच्छा काम किया है और किसी-किसी एरिया में बहुत अच्छी तरीके से कड़ी टक्कर दिया है iPhone 15 Pro को। Samsung Galaxy S24 Ultra is a huge upgrade from Samsung Galaxy S23 Ultra in terms of camera. But अभी भी मुझे लगता है कि Samsung को कुछ-कुछ एरियाज में काम करने की ज़रूरत है, खास करके डायनेमिक रेंज में, हाईलाइट और लो लाइट एरिया को मैनेज करने में और videography में भी। बाकी लास्ट में बस इतना ही कहूँगा, वेल डन Samsung, बहुत अच्छा काम किया है आप लोगों ने। तो दोस्तों ये video बनाने में सच में बहुत ज़्यादा मेहनत लग गया है। अगर आपने यहाँ तक video को देखा है तो प्लीज़ video को लाइक कीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फ्यूचर में मैं और भी video लेके आने वाला हूँ Samsung Galaxy S24 Ultra से रिलेटेड, और इसको मैं Samsung Galaxy S23 Ultra से भी कंपेयर करने वाला हूँ कैमरे का, और ओवरऑल सारी चीज़ें कंपेयर करेंगे। So stay tuned for that and subscribe the channel if you haven't subscribed yet. That's all about this video. Salam, my name is Shakir and I will see you in the next one.